हलो दोस्तों स्वागत है आप सब का आपके अपनी यूटूब चैनल बालो जबाय केडी सरफे तो पिछली वीडियो में हमने आपसे डिसकस किया था जन्तों में पोसंड आज के इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे मानों में पोसंड कैसे होता है तो मानों में जो पोसंड की या पाचन की क्रिया होती है वो उसके अलिमेंटरी कैनल के अंदर होती है तो यहां पर जैसे एक मैंने पहले से डाइग्राम बना रखा आप देखेंगे तो यह इसका माउथ कैवेटी है मुखगुः वाला भाग है यहां मुखगुः वाले हिस् सबसे मचबूर सब्सक्राइण के निया और इनए微 जो सबसे मचबूर है यह भी फ्लूराइट आयन के कारण सबसे मचबूर breaths होता है तो इनैमल सबसे मजबूत भाग होता है दात का और इस वज़े से दात के ऐसे होते हैं सफेद रंग के भी होते हैं देंटल फार्मूले के अगर हम बात करें तो मुर्ण इसका जो टेंटल फार्मूला है को 21-22 इसे आप लिखेंगे ICPM ठीक है तो इसे काउट करेंगे दो इक तीन दो पांध तो आठ में दो गुड़ा करेंगे 16 गशे होते हैं जब्ड़ों में और इस तरह से मनेस्वे डातों के संख्या कितनी बतीस हो जाते हैं और जो 32-वे दात को बुद्धी डार कहते हैं तो 32-वे दात को बुद्धी डा किसी साइड निकले चाहे नीचले जब्रे में निकले अगर हम बात करें यहाँ पे छीर दंतिकी यह वैस्क के अंदर होगा मतलर जो थोड़े से वैस्क होंगे करी 25 सार के बाद वाले होंगे उनमें इतने दांट हो सकते हैं और उसके अलावा जो छोटे बच्ची होते हैं उन सबमेकजलरी ग्लेंड जो की दोनों जबलों के ज्वाइन प्लेस बिती हैं इससे वार्षन डक्ट निकलती है और एक जिवा के नीचे होती है सब लिंगूर और इससे रिविनस डक्ट निकलती है जिसके लिए ट्रिक है वार्षन मैक्सि पैंके सभी लोग रिविजन करेंगे क्योंकि P-MT बहुत टेंसन है तो इससे आप यास कर सका है वार्षन से होग तो ये तीन तरह की लार ग्रंतियां हमारे मुगोहा के अंदर पाई जाती है ये वैसे तो competition जो general competition के exam होते उसमें ये नहीं पूछा जाएगा इसमें आप से क्यों इतना पूछा जाएगा कि मुगोहा के अंदर किसका पाचन होता है तो जो mouth cavity है mouth cavity के केदर क्या है दो तरह के enzyme पाई जाते हैं इसमें यह होता है लाइसो जाएम फिक जाएम जिसका नाम है तो मुख गुहा में सबसे पहले भोजन का पाचन होगा और भोजन के पाचन में मुख की रूप से किसका पाचन सुरू होगा इस टार्ज का मंड का पाचन मुख गुहा से सुरू हो जाता है तो पाचन के क्रिया की जो सुरुवात है वो कहां से हो रही है मुख गुहा से होती और उसके बाद ये हिस्सा होता है जिसे हम लोग करते हैं ग्रास नली ये भोजन को निगलने का काम करते हैं मुखबुखा के बाद का जो अगला हिस्सा है वो ग्रास नली है इसमें क्या होता है सब में को इसा की लेयर पाई जाते हैं इसमें भोजन का पाचन नहीं होता है सबसे बड़ा हिस्व सबसे बड़ा और चाड़ा हिस्सा होता है कमारे काम जो होता है ीसके अंदर करीब साहे तीन करोड कितनी करीब साहे तीन करोड जठर गरंथियां पाई जाते हैं तो आमासे के अंदर साहे तीन करोड जठर गरंथियां पाई जाते हैं इसमें साहे तीन करोड जठर गरंथि होते हैं इन जठर गरंथियों से क्या निकलता है जठर रस निकलता है और जठर रस मे अनेकों तरखे एंजाइन होते हैं जैसे इसके अंदर SCL होता है hydroxyloricum द见 पाये ज़ाथा है जो भोजन को सड़ने से बचाता है इसके अलबा renin होता है renin होता है Pepsine होता है ठेक है पेपसीन होता है इसके अलबा ninety होता है key होता है anymore और लाइपेज का रावा इसमें एमाईलेश होता है ऐसे कई तरह के इसमें इंजाइन पाये जाती है जो भुजन को पचाने का काम करते है अब जैसे इसमें रेनीन है तो रेनीन क्या करता है रेनीन का काम होता है रेनीन ये दोध में उपस्थे जो केसीन प्रोटीन होती है उसका पाचन करता है पिपसीन क्या करेगा प्रोटीन का पाचन करेगा जो पिपसीन एंजाइन होता है वो प्रोटीन का पाचन करता है लाइपेज फैट वसा का पाचन करेगा लाइपेज किसका पाचन करेगा वसा का अर जो एमाइलेज होगा ये कार्बो हाइडरेट का पाचन करेगा एमाइलेज किसका पाचन करेगा कार्बो हाइडरेट का पाचन करता है इस तरह से एमाइलेज कार्बो हाइडरेट का पाचन करेगा तो अब ये चारों एंजायम का नाम हम कैसे याद रिखेंगे तो इसके लिए एक सिंपर ट्रीक है रे के लिए तो यह अंगे कहा करेंके जैसे रेनीra की prender का पाचन के करेगा मतलड़ का पाचन करेगा auction करेगा ए्ज इंडर हमारे क्या हो इतनी सारी चीज़ों का पाचन हो जाता है अब इसमें जैसे जो जठर घंतियां है वो आमास्टे के अंदर होंगे इसमें दो वाल्व भी पाया जाता है एक यहां पर होता है जिसे हम लोग नाम देते हैं यहां पर एक वाल्व होता है इसका नाम होता है कार्डियक स्फिंटर काडियक वाल यह काडियक स्फिंक्टर होता है धक्कल जैसी समझना है जब भोजन इसके अंदर आता है यह ऐसे नीचे की साइड पे खुलता है और जो उसो फ्रेकर्श उससे भोजन आके इस आमासे के अंदर चलाएगा इसके अलावा इस आमासे के चारो तरफ यहां पे सम्य विक्रोसा की लेयर पाई जाती है जो क्या करता है आमासे को प्रोटेक्ट करता है किसके दोरा जो यह से अलोगा यहां पे इसका पीच वैलू करीब तीम के आस्पास होता है यह किसी किसी बुक में दो दिया रहेगा पानके चलिए 3.5 के नियर आवाउट इसका पीच मान हो दो से तीन इसके पीच वैलू होती है और यहां पे होता है तो यहां पे अगर मान्स वगर्या आमासे के अंदर आता है तो ऐसी उसे सड़ा देता है मतलब उसे गला नहीं का काम करता है लेकिन हमारा आमासे क्यों नहीं बच जाता है ऐसा इस वज़े से क्योंकि इसके चाज डाइजेस्ट हो जाता हम लोग डाक्टर के पास पहुचे रहते हैं सहाब पेट लगवाना है अब उसके पता चलता कि पेट का भी अलग-अलग साइज होता जो ज़्यादा पैसे वाले लोग होते हैं महंगा वाला पेट लगवाते हैं जो गरीब टाइब के लोग होते हैं सस कंडिशन बनते हैं तो लेकिन नीचर ने कितना बढ़ी बनाया है इसमें मांस और बाकी चीज़ें अगर पहुंचते हैं आमासे के अंदर तो डाइजिस्ट कर ली जाती है लेकिन हमारा इस्टमक हमारा आमासे डाइजिस्ट नहीं होता है यहां पर दूसरी वाल्व होती है जिसे हम लोग कहते हैं यह वाली जो वाल्व होती है इसे हम लोग पालोरिक वाल्व कहते हैं पालोरिक इस्पिंटर कहते हैं धक्कन जैसे समचना होती है पालोरिक वाल्व से जो पचा भोजर होता है वो आगी की तरह बढ़ता है छोटी या जे के जैसा होता है, तो आमासे का आकार कैसा होगा, जो हमारा आमासे है, इसका आकार अंग्रेजी के बड़े अच्छा जे के आकार का होगा, ठीक है, इसके अलब, इसमें साथे तीन करूट गैस्टि ग्रंतिया है, जक्टर ग्रंतिया है, अब यह क्या है, आमासे डियोडिन अब इसके अंदर क्या होगा कि यहां पे इसके ऊपर आमासे के ठीक बगल में यहां पे लीवर हमारा है जिसे यह क्रिट कहते हैं और इसके अंदर मतब लीवर से ही लगा हुआ काल ब्लेडर है जिसे पित्ता से कहते हैं तो यह वाला क्या है यह हिस्सा है अग्या से यह अग् यह निकलता है अगन्या से ही रस का श्राव करें ना यह इंद कर देगा और इसे के ठीक नीचे हम पर होगा इसे हम लोग पीत आसे कहेंगे 81, जिसमेंấy 35 होता है, तो अब इसके बाद यहां पर यह अब बड़ी आत, और इसके आवा में यह अंदर का भाव है, यह हो जाएबा चोटी आत का इसके आमा यहां, यह लूए यह बावादा है, यह बावा हिस्से करा यह हो जाएगा मलास है यह मलास है और सबसे नीचे का यह जो पार्ठ है यह हो जाएगा गुदा यहाँ पेख होता है इसे हम लोग बोलते हैं अपेंडिक्स हिंदी में इसे उंडुक कहते हैं क्या नाम देते हैं उंडुक अपेंडिक्स को हिंदी में उंडो कहते हैं तो बस इतना भाग है इसमें मुखरूप से यहां पर ध्यान दीजे कि आमासे का हमने आपको पूरा एक्स्प्रेंड कर दिया डियुडिनम में जब आमासे से भुजन पचेगा तो इस वाले हिस्से में आएगा डियुडिनम के अं पचना सुरू होंगी उसके बाद जो छोटी आथ होगी छोटी आथ पूरी तरह से भुजन को पचा देती है अब छोटी आथ के अंदर क्या होते हैं रसामकूर पाए जाते हैं इस तरह से अंगली नुमा समचनाय पाए जाते हैं जिससे रसामकूर कहते हैं विलस कहते हैं यह यहां से पुछन पहुंचता है फिर बड़ी ранती के अदर और बड़ी आग के अंदर और बड़ी आत सी कम्वा ले हिस्से में खुलती हैं सीकम से लगा हुआ एक अंगुली की जैसी समचला होती है जिसे उंडुक appendix कहते हैं यह सब के अंदर होता है यहां दाइने साइड में होगा और कभी-कभी क्या होता है इसमें इनफिक्शन हो जाता है संक्रमण हो जाता है बैक्टिरियल हो सकता है वायरल हो सकता है बैक्टिरियल जाधा तर होगा तो इसमें इनफिक्शन हो जाएगा या फिर इसमें जो अंडाइजिस्टिट फूड है या फिर जो डाइजिस्टिट फूड है उसका कुछ पार्ट इसक में दर्द होने लगता है फिर डॉक्टर इसे काट के चोटा सा अप्रेशन करके काट के सरी से बहा निकाल देता है क्योंकि वह वैसे भी इसका हमारे सरी में कोई काम नहीं है तो पहले के समय में जब हम लोग आदिमानों थे बंदरों की कटेगरी से भी लाम करते थे तो ऐसी कंडिशन में यह से लोलोश का पाचन करता था 술 जैसे प्लांट्स वाल जो होती तरा चीजहां है शोबपसांत Colm선 Article में सब चीजह को पका के खाने लगा तो इस वज़ए से एसी कंडिशन में तो यह हमारे सरीर के अंदर आउसे से एंग है तो ऐसी कंडिशन में डॉक्टर इसे जब काटके निकाल देंगा इसे हमारे सरीर में कोई इसका बैड एफिक्ट भी नहीं होता है फिर वो जो भुजन होता है जो बचा हुआ खराब अपसिस्ट पदात होता है तो बड़ी आत के अंदर आता है और बड़ी आत क्या करती है भुजन को फिर यह मलासे के अंदर ले जाके स्टोर कर देती है अब जब यह बड़ी आत से गुजरता है भुजन तो बड़ी आत में जो भी चीजे रहेंगे, जैसे वाटर है और बाकि जो मिन्डर जाते हैं, वो इसमें धीरा सांकूर होता है, वो सब इसको असोसित कर लेता है, और लास्ट में जो मल के रुप में, ये मलासे में कत्रित होगा, और इनर्स के बारपाहा निकाल दिया जाता है, जैसे मल जो होग वो यूरो क्रोम के कारण पीला होता है, ये बात आप याद रखेगा, जो हमारी पुरी की पूरी अलिमेंटरी के नाल है, अहा नाल है, इसकी जो लमबाई है, वो करीब 30 फिट के आसपस होती है, या पिर अगर हम मीटर में इसे कंसीडर करेंगे, तो ये करीब 6 से 8 से 8 से 8 अमौतर म sinners कितनी चल्वाथक अरе न overlap कि मिट 20 में न Automg slippery लंड़ी ऊठोड़ है इसके Trek अर्वा जो चे चोटी पहर हैं चोटी चोटी आथर ब्लोगें चोटी याथ कि रॉट की लम्बा जादा 1 इतना होगी करीब 6-7 मीटर के आसपास इसकी लंबाई होती है तो जो छोटी आथ है तो आप साधे 6 कहिए जादा बेतर होगा 6.5 तो साधे 6 मीटर के आसपास इसकी लंबाई होती है जबकि जो बड़ी आंथ होती है बड़ी आंथ के लंबाई करीब 3,5 मीटर के आसपास होती है तो बड़ी आंथ 3,5 मीटर के आसपास लंबी होती है छोटी आंथ ज्यादा नाम इसका छोटी आंथ है और लंबाई इसके ज्यादा होती है तो ये बेच में जो छोटी आथ इसकी लंबाई ज्यादा होती है, पूरी उलजी होती है, जो बड़ी आथ है इसकी लंबाई कम होती है, थोड़ा ये मोटी है, तो डायमेटर, बड़ी आथ थोड़ी ज्यादा मोटी होती है, डायमेटर इसका ज्यादा होता है, इस वज़े स इसका नाम बढ़ियात है, जबकि छोटी आत कंजस्टिर होती है, इसका डामीटर कम होता है, ब्यास कम होता है, इस वज़े से इसका नाम क्या पढ़ गया, छोटी आत, तो इस तरह से जो human में digestion की क्रियात्री वो पूरी complete होती है, इसके अलामा जैसे यक्रित है, यक्रित हमार और फिर तरह साके पितासे में एकत्रित होता है, तो ये निराविसी करन करता है, माने सरीर के अंदर जो बिस होता है, जहर बनता है, डिपरेंट तरह के enzyme होते हैं, या food material से, पोसक तत्तों से जो भी हमें खराब abscist पदात मिलता है, उन सब के प्रभाव को liver हमारा कम कर देत होता है, तो ammonia को यूरिया में बतलने का कम liver करता है, इसके अलबाद जो अग्यासे है, अग्यासे दो तरह के हर्मोन सरीलीज करता है, एक glucagon और एक insulin, insulin हर्मोन क्या glucose के storage में हिल्प करता है, और बाकी जो insulin हर्मोन होता है, वो diabetes का नियंतरन करेगा, जैसे insulin के अगर हमारे सरीर के अंदर मात्रा कम हो जाती है तिससे जो ब्लड का सुगर लेबल होता है वो बढ़ने लगता है तो इंसुलीन हार्मोन रखते के अंदर सुगर जो होता है मतलब जो सकरा की मात्रा होती उसे नियंतित करने का काम करता है तो जिन ब्यक्तियों में इंसुलीन का स्राव कम होता ह इस तरह से जो digestion, human digestion का concept है वो clear होता है बाकि अगर किसी भी तरह से और आपका कोई क्यूशन इस टॉपिक से बनता है आप comment section में comment कर सकते हैं इतना ही general competition के exam में इतने ही चीज़ें ज्यादा तर आपके exam में पूछी जाएंगी इससे ज्यादा detail में नहीं पूछा जाएगा तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद